सुबह उटते ही इन पांच चीजों को देखने से बचना चाहिए वरना आपको कंगाल बना देंगी अक्सर आपने अपने घर के बड़े बुजर्गों से ये कहते सुना होगा कि सुबह सबसे पहले उटते ही अपने हातों की हतेली को देखना चाहिए मानने तो के अनुसार हतेलियों में मातलच्मी का वास होता है परन्तु क्या आप जानते हैं कि हमारी दिन चरिया में कई ऐसी चीजें हैं जिने सुबह उटते ही नहीं देखना चाहिए कहा जाता है कि यदि इन चीजों को देख लिए जाए तो आपका पूरा दिन बरवाद हो सकता है साथ ही आपको अन्य तरह की परिशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है कौन से पांच वस्तुएं हैं या चीजें हैं जिने सुबह उटते ही देखने से बसना चाहिए आईए जानते हैं नमबर एक बंद गड़ी का दिखाई देना वास्तो सास्तर के अनुसार यदि आपको सुबह उटने के साथ ही बंद गड़ी दिखाई देती है तो यह संकेत माना जाता है कि कोई बड़ी समश्या आपके जीवन में आने वाली है नमबर दो आईना देखना जोती सास्तर के अनुसार यदि कोई व्रती सुबह उटते ही उटने के साथ ही आईना देखता है तो यह असुब माना जाता है यह संकेत माना जाता है कि बने बनाए काम बिगर सकते हैं वास्तो सास्तर के अनुजार यदि सुबह आग खुलते ही आप परचाई देख लेते हैं तो ये आपके लिए असुब हो सकता है इसे मृत्यो ऐस्विक्रती ग्रहना या अंदकार से जोड़ कर देखा जा सकता है नमबर चार खंडित मूर्ती का दीखना वास्तो सास्तर के अनुजार सुबह उटने के साथ ही भगवान की खंडित या टूटी उटी मूर्ती नहीं देखनी चाहिए यहां तक की इन्हें पूजा घर में भी नहीं रखना चाहिए ऐसी मूर्तिया मनुष्य के जीवन में कष्ट बढ़ने का संकेत देती हैं नमबर पांच जूटे बरतन का दीखना जोति सास्तर के अनुसा सुभह जागने के साथ ही जूटे या गंदे बरतन देखने से बचना चाहिए इनसे रिस्तों में दरार पैदा होती है और घर का माहौल तनाव पूर्ण हो सकता है इसके अलावा इसे कंगाली का संकेत भी माना जाता है वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार चैहिन जैवार